हेलो बच्चों, हम टेंथ क्लास के सब्जेक्ट्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर्स जो है आपको मादरी ज़बान हिंदी और उर्दू में जो है समझाने की कोशिश करेंगे ताकि आप एग्ज़ाम में आसानी से उनको अटेम्प्ट कर सकें। यहाँ पर फ़िज़िक्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का हम वीडियो बना रहे हैं, तो उसका पहले लेसन का क्वेश्चन है what is the difference between concave mirror and convex mirror. तो आपको मालूम होगा कि Convex mirror और concave mirror में फ़र्क क्या है। आइए हम जो है उसके पांच डिफरेंसेस देखते हैं। पहला है reflecting surface of concave mirror is curve inwards. जो concave mirror होता है उसका reflecting surface यानी लाइट आकर उस पर गिरने के बाद जो जाती है वो कर्व inwards होता है, यानी अंदरूनी हिस्सा उसका जो होता है spherical mirror का वो वहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होती है। इसको समझिए चमचे से। हमारे पास जो स्पून होता है, हम जो हिस्से से खाते हैं जिसमें खाना जमा होता है, मीठा जमा होता है, जो चमचे का अंदरूनी हिस्सा होता है वो concave mirror होता है। और convex mirror reflecting surface is curve onward outwards, यानी इसका reflecting surface पीछे का हिस्सा होता है, यानी जो हमारा चमचा होता है, चमचे का जो बैक साइड होगा स्पून का, वो convex mirror की तरह बिहेव करेगा। तो आपको इसमें डिफरेंस में रखने की पॉइंट जहन में रखने की है कि concave mirror curve inwards, convex mirror curve outwards. ये inwards कॉनकेव के साथ होगा, आउटवर्ड्स कॉन्वेक्स के साथ होगा। ये एक चीज़ जहन में रखने की है। दूसरी बात जो है, concave mirror जो होता है उसकी जो है इमेज बड़ी भी बनती है और छोटी भी बनती है, यानी concave mirror forms both enlarge and small smaller image. जैसे जो है डेंटिस्टों के पास जो है दांतों में जो देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो लोग, वो concave mirror इस्तेमाल करते हैं। उसी तरह convex mirror में क्या होता है कि वो हमेशा इमेज छोटी बनाता है। आप देखिए कार का हो या बाइक का आईना हो, जो पीछे का हमको बताता है वो छोटी इमेज बताता है। ट्रक बड़ी भी हो वो आईने के अंदर समा जाती है। तो convex mirror हमेशा छोटी इमेज बनाती है, तो इसका यूज़ हो जाएगा हमारे गाड़ी के आईनों में। फिर तीसरा है concave mirror जो होता है, जब लाइट आकर उस पर गिरती है तो रिफ्लेक्ट होने के बाद वो एक जगह जाकर लाइट रेस मिलते हैं, तो कन्वर्जिंग कहते हैं कि लाइट रेस जो है converge after reflection, converge at a point, एक जगह आकर मिलते हैं, मिलने को कहते हैं कन्वर्ज। तो इसको converging mirror भी बोलते हैं। Concave mirror का दूसरा नाम converging mirror, क्योंकि लाइट रेस आके एक जगह मिलते। और convex mirror में क्या होता है कि लाइट रे आके convex mirror पर पड़ने के बाद वो डाइवर्ज हो जाते हैं, फैल जाते हैं, एक पॉइंट से दूर हट जाते हैं, तो इसको diverging mirror बोलते हैं। तो convex mirror का नाम diverging mirror और concave mirror का नाम converging mirror.
अब उसके बाद फोर्थ पॉइंट है concave mirror का magnification. Magnification यानी कहते हैं कि बड़ा होना, यानी एक्चुअल साइज से बड़ा दिखता है या छोटा दिखता है। तो concave mirror का magnification जो है 1 से कम भी हो सकता, बढ़ भी सकता और 1 के बराबर भी हो सकता। आपने अपनी क्लास में एक्सपेरिमेंट करे होंगे या एक्सपेरिमेंट्स के पॉइंट्स टीचर से सुने होंगे। तो concave mirror की अगर इमेज छोटी बनेगी तो वो लेस देन 1 magnification होगा। Concave mirror से इमेज बराबर बनेगी तो वो इज इक्वल टू 1 होगा, और concave mirror से जो इमेज बनेगी अगर object से बड़ी बनेगी तो वो greater than 1 होगा। और concave mirror में ये तीनों भी पॉसिबिलिटीज़ हैं। Convex mirror का जैसा कि अभी हम लोग ऊपर सुने थे कि उसकी इमेज हमेशा छोटी होती है, जो गाड़ियों में हमारे आईना होता है, तो इमेज छोटी यानी उसका magnification हमेशा लेस देन 1 होगा, यानी object से इमेज हमेशा छोटी होगी। अब इसके बाद मैंने जो लास्ट पॉइंट लिखा है कि concave mirror जो है रियल इमेज भी बनाती है और virtual इमेज भी बनाती है। virtual का एक केस है वो आपको मालूम होगा। तो it concave mirror can form both real and virtual image. लेकिन convex mirror की क्या होती है, हर इमेज virtual होती है, क्योंकि ये diverging mirror है। जो diverging mirror होता है उसकी इमेज हमेशा virtual होती है। हम आगे भी इंशाअल्लाह जो है आपके लिए वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे। इस आंसर को अच्छे से याद करें, अच्छे से समझें और इसके पॉइंट्स को साइड हेडिंग के तौर पर याद कर लें और आप एग्ज़ाम में आसानी से इसको लिख सकते हैं। आगे के वीडियोस इंशाअल्लाह हम बनाने की कोशिश करेंगे।